गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल Touchexam में स्वागत है। देखिए, इंडियन पोस्ट की तरफ से जो है एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकाल दी गई है, ग्रामीण डाक सेवा के नाम से ये पोस्ट है, ठीक है। इसके बारे में आपको मैं पूरी तरह से डिटेल में बना बताऊंगा कि इसका क्या है एलिजिबल क्राइटेरिया, कौन-कौन इसको भर सकते हैं और कितना है इनका फीस। तो पूरी वीडियो में आपको मैं बतलाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो वैकेंसी निकाली गई है वो ग्रामीण डाक सेवा GDS के नाम से निकाली गई है और ये इंडिया पोस्ट की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। चलिए हम आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस का। तो एप्लीकेशन फ़ी जो है वो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए हंड्रेड रुपीज़ ओनली सौ रुपया पे करना है ऑनलाइन मेथड से। मैं आगे देखिए S C S T P H candidate के लिए जीरो रुपीज़ है, एक भी रुपया पे नहीं करना। ऑल कैटेगरी फीमेल जो है फीमेल कैटेगरी के जो भी स्टूडेंट हैं उन लोग को एक भी रुपया नहीं पे करना है। मतलब जो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस है सिर्फ वही लोग को सौ रुपीज़ पे करना है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करते हैं तो चलिए इंपॉर्टेंट डेट की बात करते हैं। सबसे पहले मैं बता बतला दूं कि ये कौन-कौन स्टेट से वैकेंसी निकाली गई है। ये तीन स्टेट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। फर्स्ट है मध्य प्रदेश, दूसरा है हरियाणा और थर्ड उत्तराखंड की तरफ से। रजिस्ट्रेशन जो डेट है वो आठ छः दो हज़ार बीस को चालू कर दी गई है। इसका जो लास्ट डेट है वो सात सात दो हज़ार बीस तक चलेगी। आगे हम बात करते हैं स्टेट वाइज वैकेंसी डिटेल का। तो चलिए हम आपको बतला देते हैं कि स्टेट वाइज वैकेंसी और कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी निकाली गई है। मध्य प्रदेश की टोटल हम वैकेंसी बात करें तो दो हज़ार आठ सौ चौंतीस वैकेंसी निकाली गई है। उत्तराखंड की तरफ से सात सौ चौबीस वैकेंसी निकाली गई है। हरियाणा की तरफ से छः सौ आठ वैकेंसी निकाली गई है। अब हम चलिए आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसी पूरी तरह से बतला देते हैं। तो मध्य प्रदेश में जनरल के लिए जो वैकेंसी है एक हज़ार एक सौ उनचास उनचालीस वैकेंसी निकाली गई है। ओबीसी के लिए दो सौ छियानवे, ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ बानवे, एससी के लिए चार सौ अट्ठाईस, एसटी के लिए छप्पन और पीएच के लिए एक सौ तेरह वैकेंसी निकाली गई है, जो टोटल दो दो हज़ार आठ सौ चौंतीस वैकेंसी है। दूसरा हम बात करते हैं उत्तराखंड के लिए। उत्तराखंड में टोटल जो है जनरल के लिए चार सौ ग्यारह वैकेंसी निकाली गई है, ओबीसी के लिए छियानवे, ईडब्ल्यूएस के लिए अड़तीस, एससी के लिए एक सौ चौंतीस और एसटी के लिए सत्ताईस और पीएच के लिए अठारह। टोटल वैकेंसी सात सौ चौबीस वैकेंसी निकाली गई है। अब चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं हरियाणा के लिए। हरियाणा के लिए जनरल में जो सीट निकाली गई है वो दो सौ छिहत्तर सीट में निकाली गई है। ओबीसी के लिए एक सौ सैंतालीस, ईडब्ल्यूएस के लिए साठ, एससी के लिए एक सौ छः, एसटी के लिए जीरो, एक भी सीट नहीं है, पीएच के लिए उन्नीस और टोटल वैकेंसी की बात करें तो छह सौ आठ वैकेंसी में। अगर हम तीनों स्टेट की वैकेंसी टोटल बात करें तो टोटल वैकेंसी जो है वो चार हज़ार एक सौ छियासठ वैकेंसी निकाली गई है, 4166। अब हम बात करते हैं एलिजिबल क्राइटेरिया की। देखिए, अगर आपको और भी डिटेल में पढ़ना है तो नोटिफिकेशन जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना दे दिया हूँ। डिस्क्रिप्शन से आप Official Notification को डाउनलोड कर पूरी तरह से आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद जो अप्लाई लिंक है, Official Website का लिंक है और पेमेंट का लिंक है, मैं सारी लिंक जो है अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। किसी भी तरह का अगर आपको दिक्कत होता है अप्लाई करने में तो आप हमें प्लीज़ कमेंट कर बताएँ, मैं पूरी तरह से आपकी सहायता करूँगा। तो चलिए यहाँ हम बात करते हैं एलिजिबल क्राइटेरिया की, आपके लिए क्या है, इसके लिए एलिजिबिलिटी चाहिए, ठीक है। तो इनमें जो है वो GDS के लिए जो वैकेंसी निकाली गई है वो मिनिमम एज लिमिट जो है वो 18 ईयर, कम से कम आपका 18 ईयर होना चाहिए। मैक्सिमम जो है वो 14 ईयर वाले भर सकते हैं, 40 ईयर 40 साल वाले भर सकते हैं। बट इनका भी कोई रूल है कि ऑन डेट ऑफ एप्लीकेशन, जिस दिन से एप्लीकेशन डेट स्टार्ट हुआ है, मतलब कि आप 8/6/2020 को आपका कम से कम 18 साल हो जाना चाहिए और मैक्सिमम 40 साल होना चाहिए। अगर 40 से आपका ज़्यादा हो रहा है तो आप उनके लिए एलिजिबल नहीं हैं। अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें, क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी के लिए, तो आपको यहाँ पे चाहिए टेन चाहिए, टेंथ पास आउट होना चाहिए, प्लस में आपका एक मैथ सब्जेक्ट होना चाहिए, प्लस एक इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। आपका 5 सब्जेक्ट में से एक मैथ होना चाहिए और एक इंग्लिश कंपलसरी है। उसके बाद आपका जो है लोकल लैंग्वेज जो है, मान लीजिए आपका जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको कंप्लीट चाहिए। जो लोकल लैंग्वेज है वो नोटिफिकेशन में जो लिंक दिया हुआ वहाँ पे जो स्टेट वाइज लोकल लैंग्वेज है वहाँ पे दी हुई है। उसके बाद एक और जो है बेसिक क्वालिफिकेशन चाहिए कंप्यूटर ट्रेनिंग के लिए, वो आपको बतला दे रहा हूँ। ये सिंपल सा जो है सर्टिफिकेट चाहिए, कोई बड़ी बात नहीं, आप ये सबके पास होते ही होता है। अगर देखिए क्या बोल रहा है, आपको वो बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग कोर्स किए होने चाहिए कम से कम 60 डेज़ का, कम से कम 60 डेज़ का। कहाँ से आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए? या तो कोई कंप्यूटर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से जो सेंट्रल गवर्नमेंट से रन हो, स्टेट गवर्नमेंट से रन हो, या कोई यूनिवर्सिटी या बोर्ड या प्राइवेट इंस्टीट्यूट ऑर्गेनाइजेशन से आपका 16 डेज़ का बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आपका मान लीजिए ये नहीं है, अगर आपका ये नहीं है बेसिक सर्टिफिकेट ट्रेनिंग साठ सिक्सटी डेज़ का सर्टिफिकेट, तो अगर आप ट्वेल्थ किए हैं तो अगर ट्वेल्थ में आपका ट्वेल्थ में आपका या तो फिर कोई भी कोई भी आप एकेडमिक पढ़ाई की है जिसमें आपका कंप्यूटर एज ए सब्जेक्ट है तो आप वो सर्टिफिकेट दे सकते हैं, आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यही डिटेल था। ये जो ये जो वैकेंसी है ये ऑल इंडिया के लिए वैकेंसी है। इनका जो वैकेंसी है वो सभी कोई भर सकते हैं, कोई भी स्टेट से, इसके लिए कोई रिक्वायर्ड नहीं है कि यही स्टेट वाला सिर्फ फिल करेंगे। बट ये जो वैकेंसी निकाली गई है वो मध्य प्रदेश, उत्तराखंड और हरियाणा के रीजन से निकाली गई है। तो चलिए, अगर कोई भी तरह का दिक्कत होता है तो आप हमें कमेंट कर बताइए, मैं आपको पूरी सहायता करने का प्रयास करूंगा। Thanks for watching, have a nice day.